नमस्कार में बॉबी जा, MNS News Live में आप सभी का स्वागत आईए देखते हैं बॉलिवुड की खास खबर चुड़ाय लवदार में देखी प्रयांका चोपडा शोचल मीडिया पर मेट गाला 2019 टेंड पर चल रहा है इस दोरान सलिब्रेटी अलग-अलग अंदाज में नज़र आ रहे हैं लोग इस पर कमेंट भी कर रहे हैं फैंस वारा कईयों की तारिफ की जा रही है तो वहीं कई सलिब्रेटी को ट्रोल का सामना करना पड़ रहा है इंडियन एक्टर्स में प्रियंका चोप्रा सुर्खियों में बनी हुई है इस इवेंट में उनका गेट अफ लोगों को खास पसंद नहीं आया और फर्स लुक सामने आते ही लोगों ने ट्रोल करना शुरू कर दिया इसमें से एक ने कहा कि चुड़य लग रही है अपना पैड नहीं जमा पाए अपनी इस हालात का कारण बॉबी देवल करेना कपूर को मानते है इम्तियाज अली की ब्लॉग बस्टर्स फिल्म जब भी मैट में करेना और शाहिद की जोड़ी हिट हो गई थी लेकिन यहाँ बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि इस फिल्म में इम्तियाज की पहले पसंद शाहिद नहीं बलकि बॉबी थे एक इंटर्वी में बॉबी देवल ने खुद ही कहा था कि कईना कपूर ने उनकी जगा उनके शाहिद कपूर जो की उस समय कईना की बॉइफेंट से उन्हें बॉबी देवल के बदले फिल्म में लेने की लिए कहा जिसकी बज़र से यह फिल्म शाहिद को मिल गई पॉबी ने बताया कि जब फिल्म जब भी मैट करना चाहते थे तो उनको इस फिल्म के लिए पॉबी ने इंतियाज अली और फिल्म की प्रॉडक्शन हाउस अस्ट विनायक से भी बात चीच की थी लेकिन बाद में प्रोडक्शन हाउस ने फिल्म को महेंगी बताते हुए फिल्म बनाने से इंकार कर दिया सलमान आमीर समेट 13 सेलिबरेटी स्कूल में पढ़ते थे एक साथ बॉलिवूड में कई एक्टर वो एक्टर्स अपने स्कूल टाइम में एक साथ पढ़ाई करते थे जिसमें आज कोई सुपरस्टार बन गए तो कई निडेशक इस लिस्ट में कई ऐसे भी नाम हैं जो बॉलिवूड से दूरी बना कर रखे हैं खास बात यहाँ है कि कुछ एक्टर्स को स्टार से सुपरस्टार बनाने में कई साल लगा दिये तो कुछ ने आते ही धमान मचा दिया वो तेरा सलेबेटी जो एक साथ पढ़ाई किये थे सलमान खान और आमिर खान अनुष्का शर्मा और साक्षी सिंग धोनी तो यह थे वो तेरा सलेबेटी जो एक साथ स्कुल में पढ़ाई करते थे तो मनेस न्यूज लाइब की ख़पर देखनी के लिए आज प्लेस टूर से मनेस इंदी अप डाउन्नोट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद झाल